दोस्तों, मैं ओपी त्यागी अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रबड़ से बने सिलिकॉन कॉन्डोम और ठोस सिलिकॉन पेनिस में क्या फ़र्क होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आखिर क्यों हम इन दोनों चीज़ों को इस वीडियो में कंपेयर कर रहे हैं, क्यों हम इन दोनों डिवाइसेस की तुलना कर रहे हैं। दरअसल सॉलिड पेनिस और सिलिकॉन कॉन्डोम बाहर से देखने पर दोनों ही बिल्कुल असली लिंग जैसे दिखाई देते हैं और इनकी बनावट पूरी तरह से असली लिंग जैसी ही होती है। ये दोनों एक ही तरह के मटेरियल से बने होते हैं जिसको सिलिकॉन कहते हैं और इन दोनों को ही छूने पर बिल्कुल असली पुरुष अंग जैसा अनुभव होता है। यही वजह है कि इनकी बाहरी बनावट को देखकर लोग इन दोनों को एक ही चीज़ समझ लेते हैं और उनको लगता है कि सॉलिड पेनिस और सिलिकॉन कॉन्डोम एक ही डिवाइस होते हैं, लेकिन दरअसल ऐसा नहीं होता है। सिलिकॉन कॉन्डोम सिलिकॉन से बना हुआ बिल्कुल असली लिंग जैसा लिंग का एक कवच होता है जिसको लिंग के ऊपर पहनकर इसी तरह संभोग किया जा सकता है जैसे लेटेक्स कॉन्डोम लिंग पर चढ़ाकर संभोग किया जा सकता है। तो सिलिकॉन कॉन्डोम न सिर्फ अनचाहे गर्भ को रोकता है बल्कि यौन रोगों से भी स्त्री और पुरुष को बचाता है। लेकिन साथ ही साथ इसके दूसरे कई बड़े फायदे होते हैं, जैसे सिलिकॉन कॉन्डोम को पहनने से पुरुष लंबे समय तक संभोग कर सकता है और क्योंकि सिलिकॉन कॉन्डोम के आगे का हिस्सा ठोस होता है और इसकी दीवारें मोटी होती हैं तो ये पुरुष अंग की लंबाई और मोटाई को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से पुरुष अपने साथी को संतुष्ट कर सकता है, उसे एक बड़े और लंबे अंग का आनंद प्रदान कर सकता है और लंबे समय तक मिलन क्रिया को कर सकता है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए सिलिकॉन पेनिस की, तो ये खास तौर से महिलाओं के लिए बनाया जाता है और खास तौर से उन महिलाओं के लिए बनाया जाता है जिनका जीवन साथी उनके पास नहीं होता है और ठोस सिलिकॉन लिंग का प्रयोग करके वो अपने इच्छा को शांत कर सकती हैं। यही नहीं, ठोस लिंग का प्रयोग पति पत्नी अपने काम जीवन में रोमांच पैदा करने के लिए भी कर सकते हैं और ठोस सिलिकॉन पेनिस का इस्तेमाल करके पति अपनी पत्नी को एक अलग तरह का आनंद प्रदान कर सकता है। तो इस तरह आपने जाना कि सिलिकॉन कॉन्डोम और सिलिकॉन पेनिस में क्या फ़र्क होता है। सिलिकॉन कॉन्डोम्स अलग अलग बनावट में, अलग अलग रंगों में और अलग अलग क्वालिटी में उपलब्ध होते हैं। अगर आप इनके बारे में अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर बात कर सकते हैं और इनको मंगवा भी सकते हैं। तो दोस्तों, फिर से मिलूंगा एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।